जो अपमान हम लोग राग सा करके आज यहां पर पड़े वे हैं चुकि पार्टी के हित के लिए हम ये काम कर रहे हैं गुरू जी हो चाहे हैं मन्थ हो गुरू की कुर्सी कुर्सी है और उसको कोई नहीं छोड़ना चाहता और उस परिवार से हट ने सकता है मैंने समझता हूं कि सिभू सुरेन का परिवार चंपई सुरेन को बहुत नजदीक अपने आपको समझते थे और विश्वासी और भरोसे मंद व्यक्ति के रूप में देखते थे ये निरनाए चंपई जी का बहुत अच्छा है बलकि उनके पोलिटिकल के रियर के लिए निसी से बहुत गातक है और अपने पर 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 कुलाड़ी मर रहा है लेकिन दो हजार पांच में तो आप भी जेबीम पार्टी के निर्मान किये थे हेमन सोरेन को हरा दिये थे लोग कर आज तक उसी के चलते आपको मंत्री पद नहीं मिल पा रहा है यह हम भी समझते हैं और बराबर चिंता करते हैं जेमेम में गुरु जी के बाद सबसे सिनियर लीडर चमपई सोरेन अब भाजपा के हो गए हैं तीसरे नंबर पर आने वाले स्टीफिन मारांडी के पास हम आये हैं यह जानने के लिए कि यह फैसला उनका कैसा रहा क्या पक्ष में रहा भी पक्ष म बव है उस रूप से कैसे देखते हैं इस टीफिन दा अगर मान लीजे चमपई दा को दू नंबर पर रखते तीन नंबर पर तो आप हैं ही फैसला कैसा रहेगा भविस में उनके लिए देखिए दूसरा में रहे तिसरा में रहे सिवु सुरेन के बाद उनके परिवार के ल चमपई स्वरेन को बहुत नजीख अपने आपको समझते थे और विश्वासी और भरोसे मंद व्यक्ति के रूप में देखते थे जिसके वजय से एक बेग बिना निर्ने का पाटी का उन्होंने चुना सी एम का रूप में और सी एम उनको बनाया और जितना दिन जेल में ध को सीम रहें इसके बाद यसे निकले हैं तो उनने मांगा तो निस्चित रूप से बहुत जादे तो नहीं कहेंगे सिर्प उनका एक ठो ब्यान आ रहा है कि हमको टीचर्स निकती में नहीं बाटने दिया गया या दुमका का प्रोग्राम को ड्रॉप करने दिया गया तो निस्चित रूप से हम कहते हैं कि ये बहुत बड़ा अपमान नहीं है कि जब आ गए तो निस्चित रूपते उनको अपने पसंद से खुसी-खुसी वो पोस्ट को वापस करना चाहिए था और हमने समझते हैं कि ये निरनाए चमपे जी का बहुत अच्छा है बलकि उनके पोलिटिकल केरियर के लिए निस्चित रूप से बहुत गातक है और अपने पहर पर पर कुलाड़ी मरना है काय कि कोई ब्यक्ती दुसरे पार्टी में जाके उस तरह से पहर ने जमाता और बहुत दिन तक नहीं जात चलता है इसलिए हम सुचते हैं कि चमपे जी का ये निरनाए सही नहीं है लेकिन दो हजार पांच में तो आप भी जेबीम पार्टी का निर्मान किये थे हेमन सोरेन को हरा दिये थे लोग कर रहा है आज तक उसी के चलते आपको मंत्री पद नहीं मिल पा रहा है मिनिस्टर विदाउट प्रोट्फोलियो बना के रखा गया है तो ये आप मान आपके लिए नहीं हो लेकिन चमपाईदा को तो लग गया दिल से इसलिए उचोड़के चले गए देखिए ये हम भी समझते हैं और मौसुस किया है कि पार्टी छोड़के पार्टी बनाना उतना आसान नहीं है हम से भी कदावर बावलाल जी थे बीजेपी से आकर के बहुत परियास किया और लोगों ने बहुत परियास भी किया बीजेपी में ले जाने के लिए लेकिन वो नहीं गए लेकिन अंतता उनको जाना पड़ा देखा कि हम नहीं टिकेंगे अपना पॉलिटिकल जो किरियर है जो लोस है उसकी भरपाएं हम नहीं कर पाएंगे दूसरे जगह खड़ा हो करके और इसी तरह से यही भी है कि हम मुख धरा को छोड़ करके दूसरे जगह खड़ा नहीं हो सकते हैं ठीक है लेकिन चमपईदा जो एक बात कह रहे हैं कि आप लोग को सिनियर लीडर लोग जो हैं उसमें समझने वाला मात्र एक गुरू जी है और वो इस अवस्था में नहीं है कि आप लोग को समझ पाए बात्चित कर पाए या और हमन्त बाबू उस तरीके से आप लोग से डिसकसन उसकसन नहीं करते हैं वो भी करते कि हम पीड़ा किसको बया करें इसी लिए सोचा खुद को अलग कर ले देखें गुरू जी हों चाहे हमन्त हों सियम की कुर्सी कुर्सी है और उसको कोई नहीं छोड़ना चाहता और उस परिवार से हट ने सकता है जो हम लोग समझ के चलता है इसलिए जो अपमान हम लोग सा करके अज यहांपर पड़े हैं चुकि पार्टी के हित के लिए हम यह काम कर रहे एक हम अपने से ही कहिए कि अपनी इक्षा से हम पाटी में लोटाएं और पाटी में बनेंगे लेकिन दादा एक बात तो है जब आप करें कि गुरु जी के बाद हैमन जी का ही है सियम कुरसी अप मानो चाए समानो पाटी के हित में आप जूटे हुए हैं लेकिन अब यही सवाल उठा रहे हैं चंपईदा के समर्था किया मतलब BJP के लोग कि क्या जेमें आधिवासी का मतलब सिर्फ हेमन परिवार ही सोरें परिवार ही समझता है कोई और आधिवासी को मतलब इतना नहीं है कद कि जेमें में कभी मुख्य मंत्री बन पाएगा नहीं बन पाएगा निशीत रुप से लेकिन जो प्रमपरा उन्नों का है कि हम अपने परिवार से इस पद को दुसरे के हाथ में नहीं जाने देंगे ये उन्नों का निर्न है ठीक निर्न है ठीक निर्न है कि बुरा निर्न है ये तो उन्नों की बात है निसीत रुप से कोई भी अपना कुर्शी दूसरी को देना ने चाता है चुकि आप सिनियर आदमी हैं जारखंड का कोना कोना घुमे अगर आपको चुनना होगा बाबुलाल मारांडी, चंपई, सोरेन, अर्जुन, मुंडा और चल ये मधुकोडा का भी ले लिए आपका कोई ब्यक्तिकत कोई चोई नहीं है ठीक है, एक आखरी सवाल हम ले लेते हैं कुलहान में क्या बीजेपी मजबूत हो जाएगी आप चौदा का चौदा सीट जीते हैं आपकी एलाइंस वहाँ पे एक अगर सर्यूराय को छोड़ दे उत्तर टस्त हैं तो आगे क्या देख रहे हैं दो ही महिने के बाद चुनाव है खासकर कुलहान में और संथाल में कितना असर डाल पाएंगे चंपाई नहीं लगिंव जारकन मुक्तिमुर्चा को असर पड़ेगा है पसरती हैं आप टटस्त रहें और जारकन मुक्तिमुर्चा के साथ रहें जितने जिते हुए हैं तो निसीत रुप से वहाँ की जानता उनकू पचानेगी जारकन सिंबॉल जादा है अच्छा दादा एक बात बताइए अभी भी आपके पार्टी के महाश्चिन ने काई कि घलत निर्ने ले लै लिया है चंपाइदा उनको फिर से विचार करना चाहिए आप क्या सला देंगे चंपाइदा को ने, हम भी वह इस्ला देने, कि उनको ये विचार बदलना चाहिए, और उस वर पुनर विचार करना चाहिए, अपने राजनितिक जीवन के लिए, जो उनोंने किया है, अगर सही मैने में उर करना चाहते हैं, राजनितिक, तो पुята वो पसाना चाहिए और कोई एडवाइस है आपका बीजेपी के लिए खास कर देखिए बीजेपी के लिए कोई एडवाइस हमारे पास नहीं है जैमेम के लिए जैमेम के लिए निस्टीत रुप से उनको मनना चाहिए बात करना चाहिए और बहुत सरा अधुहरन है यहां पर कि बीजेपी में जा कोई कोलहान से आफी के पाटी से पाट साला से पढ़ के गए और वहां हेड मास्टर तक बने तो इनको भी लग रहा होगा कि हम एड मास्टर अल्रेडी थे ही हो सकता है चांसलर बने इस चीद रुप से ये गलत ने नहीं हो सकता है देख रहे हैं और सब लोगों का भी क्या आस्र है और पाटी क्या निर्ने लेगा तो बीजेपी समझेगा कि इसको किस जगह में रखेगा सुक्रिया स्टिफेंदा कह रहे हैं कि ये निर्ने गलत है चंपईदा का चंपईदा को फिर से विचार करना चाहिए पाटी को भी मानाने की कोशिस करनी चाहिए महां जाकर वजूद खत्म हो जाएगा आगे आगे देखिए होता है क्या तीस तारिक को एकदम अधिकारिक तोर पे चंपईदा भाचपा के हो जाएंगे और उसके बाद बीजेपी उनको कहां से लाडाती है किस पद के लिए लाडाती है वो भी देखना दिल चस्प होगा सुक्रियो प्रग्स आगे लेट सर्दी प्रग्स बज्ड कर्वाचे न्हीं के लाडाती है व्डाय लाडाती है जो जाएगा है लाड़ अवीज उल्डाय देखने लीजेए लग्ड़ और इस